Hello everyone, welcome to exam ideal family. This is part 2 of Delhi GK series for Air Force, Navy, NDA, SSC and other competitive exams. So part 1 में हम भारती इतिहांस के सिंदू सभ्यता के बारे में जितने भी महत्वपूरूर्ण कोश्चन बनते हैं, उन सभी के हम बात कर चुके हैं. और अब हम part 2 देखने वाले हैं, इसमें वैदिक सभ्यता से जितने भी महत्वपूरूर्ण कोश्चन बनेंगे, उनको हम देखेंगे और समझेंगे तथा याद भी करेंगे. तो हम सिंदु घाटी सभ्यता का part 1 में देख चुके हैं, अब हमें देखना है वैदिक सभ्यता के बारे में, इसके बाद फिर हम देखेंगे महत्वपूर्ण धर्मों के बारे में, फिर राजवन से उनके सासन के बारे में, और इसके बाद फिर मधिकालीन भारत को पढ़े तो चलिए, बिना देर किये हुए, हम शुरू करते हैं, अपना वैदिक सभ्यता, ठीक है, तो वैदिक सभ्यता का सबसे पहला प्रस्न आता है, पूर्व वैदिक या रिग वैदिक काल की से माना जाता है, ठीक है, यानि वैदिक काल जो था, वो दो भागों में बटा था, एक था, पूर्व वैदिक काल, और दूसरा था, उत्तरव वैदिक काल, ठीक है, तो पूर्व वैदिक या रिग वैदिक काल की से माना जाता है, तो पूर्व वैदिक काल, ठीक है, पूर्व वैदिक काल, पूर्व वैदिक काल, पूर्व वैदिक काल, पूर्व वैदिक का काल nó जो पिरियर्ट था वो था 1000 इसा पुर्व से छोद इसा पुरुत है उतरभैदी काल का केताडव था 1000 इसा पुर्व से छोद इसा पुर्व तब थिक है तो इसका ऊप्तण हो जाएगा हमारा बी ठीक है, आगे बात करें, तो next है हमारा, आरे सब्द का साब्दिक अर्थ है, ठीक है, आरे सब्द का साब्दिक अर्थ क्या होता है, स्रेष्ट या कुलीन, ठीक है, आरे सब्द का साब्दिक अर्थ क्या होता है, स्रेष्ट या कुलीन, ठीक है, next बात करें, तो next है हमारा phone number, ठीक है पहला अप्षन है वे संस्क्रित बोलने वाले थे वो संस्क्रित बोलते थे बिल्कुल सही है वे घुर सवारी किया करते थे यह भी सही है वे कई जुन्डों में भारत पहुंचे यह भी सही है वे मुख्यता नगरों में निवास करते थे यह जो है यह गलत है ठीक है त द्लगरों में निवास नहीं करते थे नेक्श्ट प्रस्न की बात करें तो नेक्स्ट है हमारा इनमें से के spasl का ग्यान वैडिक काल के लोगों को नहीं था उप्षNew है जो गे हूं अध्यापको को किस नाम से जाना जाता था ठीक है यानि उत्तरवाइदी काल में जो ब्रामबन विरोधी या वैद विरोधी जो अध्यापक होते थे धार्मिक अध्यापक होते थे उन्हें किस नाम से जाना जाता था यजमान स्रमण अर्थवान स्रेश्टीन ठीक है तो उन् ढेवचर संख्य कितनी है दो तीन चार या पांच तो कितनी है चार है तो अपसिन नमबर सी हो जाएगा ठीक है नेक्स्ट बात करें तो नेक्स्ट है हमारा कॉन से 3 वेद संयुक्त रूप omdat वेद त्रही कहलाते हैं ठीक है तो वेद को छोड़ कर तो इसमें कौन सा हो जाएगा रीगवेद या जुरवेद और सामवेद ठीक है नेक्स्ट बात करें तो नेक्स्ट है हमारा भारत के राज चिन में प्रोक्त होने वाला सब्द सत्यमेओ जयते किस उपनिशद से लिया गया है नेक्स्ट बात करें तो नेक्स्ट है हमारा रीग वखेयद का मुख वेवसायच क्या था तो रीग वखेयद का मुख वेवसायच क्या था क्रिशी पसु पालन सिख्छा या वेवसाय तो उनका मुख्य वेवसाय क्या था पसु पालन ठीक है इस पर ध्यान दिजेगा कितना लोग क्रिशी पर सही करतेंगे लेकिन मुख्य वैसा था रिग वैदिकाल के आर्यों का तो पसु पालम था ठीक है नेक्स्ट बात करें तो नेक्स्ट है हमारा प्रथम विधी निर्मित कौन है यानि प्रथम मनुष कौन है तो हिंदु धर्म का उनुषार प्रथम मनुष मनुष को माना जाता है ठीक है प्रत्थम मनुस किसे मना जाता है मनुक मना जाता है नेक्स्ट बात करें तो नेक्स्ट है हमारा कृष्ण भक्ति का प्रत्थम और प्रधान ग्रंथ है वो कौम सा ग्रंथ है जो कृष्ण भक्ति का सबसे प्रत्थम और सबसे प्रधान ग्रंथ मना जाता है महाभारत, सिर्मद भागवत गीता, गीत गोविंद या इन में से कोई नहीं तो हमारा option हो जाएगा सिर्मद भागवत गीता सिर्मद भागवत गीता को कृष्ण भक्ति का प्रथम और प्रधार गरंथ माना जाता है ठीक है नेक्स्ट बात करें तो इसमें कम सा हो जाएगा हमारा सिर्मद भागवत गीता ठीक है नेक्स्ट बात करें तो नेक्स्ट है पुराणों की संख्या कितनी है ठीक है तो पुराणों की संख्या कुल कितनी है अठार ठीक है कुल अठार पुराण होते हैं ठीक है नेक्स् किसके उपासक थे तो वे मुख्य रुप से प्रकृति के उपासक थे यानि वैदिक धर्म के जो लोग थे वे किसकी उपासना करते थे तो वे प्रकृति की उपासना किया करते थे ठीक है नेक्स्ट बात करें तो नेक्स्ट है हमारा किस देवता के लिए रीगवेद में पुर तो किसके लिए हुआ है इंद्रे के लिए रीग वेद में पुरंदर सब्दता इस्तिमाल हुआ है ठीक है नेक्स्ट बात करें तो भारत में बाहर से आय और सरप्रथम बसे थे यानि आरे जो थे वो भारत में सरप्रथम आय थे और कहां पर बसे थे तो वे सर्व पुरथम पंजाब में जाकर बसे थे ठीक है, next बात करें तो next है हमारा, रीग वेद का कौन सा मंडल पुर्णत सोम को समर्पित है ठीक है, तो रीग वेद का कौन सा मंडल पुर्णत सोम को समर्पित है ठीके नेक्स्ट बात करें तो नेक्स्ट हमारा प्रसिद दस राजाओं का युद्ध दस राज युद्ध किस नदी के तरपर लागया था ठीके दस राज युद्ध किस नदी के तरपर लागया था गंगा नदी के तरपर ब्रंपुत्र नदी के तरपर कावेरी नदी के तो option हमारा इसमें हो जाएगा D पुरुषिनी नदी के तड़ पर दसराज युद्ध यानी दसराजाओं का जो युद्ध हुआ था वो पुरुषिनी नदी के तड़ पर हुआ था ठीक है, next बात करें, तो next है हमारा 800 इसा पुरो से 600 इसा पुरो का काल किस युग से जुड़ा है ब्रामभण युग से, सुत्र युग से, रमायन युग से या महाभारत युग से तो आठ सो इसा पूरु से छो सो इसा पूरु का काल जो था वो ब्रामभण युग से जुड़ा हुआ था नेक्स्ट बात करें तो नेक्स्ट है कीस काल से अच्छूत की अधारना अस्पस्ट रूप से उदित हुई है ठीक है यानि वो कौन सी काल है जिस काल से अच्छूत यानि छुआ च्छूत की जाती प्रतासी वो अस्पस्ट रूप से उदित हुई थी तो रिगवैदिक काल, उतरवैदिक काल, उतरगुप्त काल या धर्ण सास्त्र काल तो इसका उतर हो जाएगा आपका उतरवैदिक काल ठीक है? उतरवैदिक काल से ही अछुत की अधारना असपश रुप से उधित हुई है यानि उतरवैदिक काल में बहुत सारे जो समाजिक बुराइयां थी वे प्रकास में आई थी ठीक है? नेक्स्ट बात करे हैं तो नेक्स्ट है हमारा ग्यात्री मंत्र किस पुष्टक में मिलता है ठीक है तो ग्यात्री मंत्र किस पुष्टक में मिलता है रीगवेद यजुरवेद उपनिस्षद या भागवत तो इसका एंसर हो जाएगा आपका रीगवेद ठीक है ग्यात्री मंत्र रीगवेद से प्रा जाता था स्वर्ण आभुशन को गाये को तंबे के सीखे को या चांदी के सीखे को तो इसका इंसर हो जाएगा हमारा स्वर्ण आभुशन को निस्क के नाम से जाना जाता था ठीक है नेक्स्ट बात करें तो नेक्स्ट है हमारा 23 नंबर योग दर्शन के प्रतिपादक है यान योग दर्शन जो था, उपनीशन का जो अंग होता है दर्शन तो योग दर्शन के जो प्रतिपादक कौन थे तो पतनजली, गौतम, जैमिनी या शंकराचार, तो इसका एंसर हो जाएगा आपका पतंजली ठीक है इसके अंसर क्या हो जाएगा पतंजली जो थे वो योगदर्शन के प्रतिपादक थे यानि वे योगदर्शन के सबसे पहले उन्होंने खोज किया था ठीक है next बात करें तो next है हमारा quantify number आरमभिक वयदिक साहित में सरवाधिक वरणित नदी है तो आरमभिक वयदिक साहित में सरवाधिक रुप से वरणित नदी कौन सी है तो आप्शन हो जाएगा सिंदू, शतुद्री, शरस्वति या गंगा तो आरंभिक वैदिक साहित्य में सरवाधिक वर्नित नदी कौन सी है तो option हो जाएगा हमारा सिंदू यानि सिंदू नदी जो थी वो आरंभिक वैदिक साहित्य में सबसे सरवाधिक वर्नित है यानि सबसे ज्यादा इसका वर्नन मिला है ठीक है नेक्स बात करें, तो Next 25 नम्बो, चरक संधिता नामक पुष्तक किस विश्य से संबादित है, ठीक है, तो चरक संधिता नामक पुष्तक जो 腹ा, किस विश्य संबादित है, फिर्स्थ और्थसास्थ राजनीती चिकीतसः ये धर्म यानि यह समन्धि जो विधी विधान होते हैं उनका की स्वेद में पाता चलता है रीग वेद में, साम वेद में, ब्रामभन गरंथ से या यजुर वेद से तो इसका एंसर हो जाएगा आपका रीग वेद से यानि यह समंदी जितने विविधी विधान थे वे रीग वेद में उनका वर्णन है उनसे पाता चलता है नेक्स बात करते हैं वैदिक युग में परचलित लोगपिरिय सासन परणाली थी यानि वैदिक युग में कौन सी सासन परणाली सबसे लोगपिरिय थी निरंकुष वात, परजात तंत्र, गरतंत्र या वनसानुगत राजतंत्र तो वैदिक काल में परचलित लोगशासन थी गरतंत्र यानि जो लोग थे वे राजा के चुनाव करते थे वहाँ पर निरंकुस राजा नहीं होते थे ठीक है और ना वन सानुगत राज तंत्र होता था ठीक है नेक्स्ट बात करें तो नेक्स्ट है हमारा सबसे परचीन वेद कौन सा है रीगवेद, सामवेद, यजूरवेद, अथरवेद तो यह तो आप असानी से पता सकते हैं कि सबसे परचीन वेद कौन सा है रीगवेद ठीक है नेक्स्ट बात करते हैं तो नेक्स्ट है हमारा किस वेद में जादुई माया और वसीकरण का वरनन है जादुई, माया और वसीकरण का वर्नन कीस वेद से मिलता है रीग वेद से, यजूर वेद से, साम वेद से या अथर्व वेद से तो जादुई, माया और वसीकरण का वर्नन जो है वो अथर्व वेद से प्राप्द होता है नेक्स बात करते हैं तो next है हमारा रीगवेद में कुल कितने मंडल हैं, 10, 8, 9, 5, ठीक है, तो रीगवेद में कुल 10 मंडल परियुकते हैं, ठीक है, next है हमारा 31 नंबर, अथर्व का अर्थ है, ठीक है, अथर्व का अर्थ क्या होता है, यग, पवित्र जादू, अस्तुति या दर्शन, तो अथर् बात करें, तो next है हमारा परचिंतम व्याकरण, अस्त ध्याई के रचनाकर हैं, ठीक है, तो परचिंतम व्याकरण, अस्त ध्याई के रचनाकर कौन से हैं, गौतम, कपिल, पतंजली या पाणिनी, तो अस्त ध्याई जो था प्रथम संस्कृत व्याकरण की पुष्टक थी, और उसके रचना जो थे वे पाणि जी ने किया था, ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं, नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सी अस्मरिती प्रचिंतम है, ठीक है, निम्न में से कौन सी अस्मरिती सबसे पुरानी अस्मरिती है, फर्स्ट मनु अस्मृति या वकले अस्मृति नारद अस्मृति या परासर अस्मृति थीक है तो हमारा एंसर हो जाएगा फर्स्ट मनु अस्मृति मन्नु अस्मिरिती जो था वो सबसे प्रचिंतम अस्मिरिती था नेक्स्ट बात करें तो आधि कावे की संगया किसे दी जाती है ध्यान दीजेगा आधि कावे की संगया किसे दी जाती है रमायन को, महाभारत को, गीता को, भागवत, पुरान को तो आदी कावे की जो संगया है वो हिंदु धर्म में रमायन को दिया जाता है ठीक है रमायन को हम आदी कावे की संगया देते हैं ठीक है यहाँ पर कन्फूज नहीं होना है यहाँ पर क्या हो जाएगा रमायन ठीक है नेक्स्ट बात करें तो नेक्स्ट है हमारा निम्ण में से कौन स्मृति प्रचिन्तम है मनु अस्मृति, यगवकल अस्मृति, नरद अस्मृति अच्छा ये तो हो गया है नेक्स बात करते हैं नेक्स है रीगवेद में सबसे पवित्र नदि की से माना गया है तो रीगवेद में सबसे पवित्र नदी की से माना गया है सिंधु को, सरस्वती को, पुरुष्णी को या सतुद्री को तो ध्यान दिजेगा रीगवेद में सरवाधिक जो पवित्र नदी है वो सरस्वती को माना जाता है लेकिन सबसे ज्यादा बार उलेख जो है वो सिंधु नदी का मिला है तो सरवाधिक पवित्र नदी की से मना जाता है सरस्वति को और सरवाधिक उलेख किस नदी का हुआ है तो सिंधु नदी का ठीक है, नेक्स्ट बात करें, तो नेक्स्ट है, संस्कारों की कुल संख्या कितनी है, ठीक है, तो संस्कारों की कुल संख्या कितनी है, 14, तो संस्कारों की कुल संख्या होती है, 16, ठीक है, संस्कारों की कुल संख्या कितनी होती है, 16, ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं, तो ने वरूर मित्र ठीक है तो वरूर जो थे वे मुल्त जल या समुद्र के देवता थे ठीक है नेक्स्ट बात करें तो नेक्स्ट है गायतरी मंत्र की राचना किस ने की थी अफस्टन bowl ए हो जागा वसीस्ट ने विश्वमित्र ने इंद्र ने या परिक्षित na तो ग्यात्री मंतर की रचना किसने कि थी विश्वामित्र ने कि थी ग्यात्री मंतर का उलेक रीग वेद में है ठीक है नेक्स्ट बात करते हैं तो नेक्स्ट है हमारा रीग वेद में कुल कितने सुक्ति हैं तो एक हजार अठाइस सुक्ति है ठीक है नेक्स्ट बात करें तो नेक्स्ट है हमारा पूर्व वैदिक आरयो का धर्म परमुक्त था तो पूर्व वैदिक आर्यों का पर्मुक धर्म क्या था भक्ति, मूर्ति पुजा और यग, प्रकृति पुजा और भक्ति तो अप्शन हो जाएगा हमारा सी नमर प्रकृति पुजा और यग पूरो वैदिक आर्यों का धर्म परमुक क्यों सा था? अप्शन C, प्रकृति, पुजा और यग वे प्रकृति की पुजा करते थे और यग करते थे और इसी को वे अपना धर्म मानते थे नेक्स्ट है हमारा 42 नंबर है निवन में से कौन अन मनुष्य द्वारा सबसे पहले परियोग में लाया गया ठीक है, कौन सा अन जो था मनुष्य द्वारा सबसे पहले परियोग में लाया गया था जव, चावल, गेहु या राई तो सबसे पहले जव को मनुष्य द्वारा परियोग में लाया गया सबसे पहले वैदिक लोगों दोवारा लोहा जो धातु था इसका परियोग सबसे पहले किया गया ठीक है नेक्ट बात करते हैं नेक्ट है अमारा 45 नूमबर रीगवेद के रचनाकर कौन है विश्वकर्मा धनवंतरी विश्वमित्र या भरतमुनिव ठीक है तो इसका एंसर ह जाएगा धनवंत्री यानि रीगवेद के रचनाकर किसे माना जाता है धनवंत्री को धनवंत्री नहीं रीगवेद की रचनाक की थी रीगवेद जो है सबसे प्रचिनतम वेद है ठीक है नेक्स्ट बात करें तो नेक्स्ट है उतरवैदिकाल में सबसे प्रतापी देवता क जो उत्तरवाइडिक काल था उसमें सबसे प्रतापी देवता की से मना जाता था विश्नु भगवान को ठीक है और पूरवाइडिक काल में की से मना जाता था इंद्र को ठीक है रीगवयदिक काल में मना जाता था इंद्र को और उतरवयदिक काल में किसे मना जाता था विष्नु को थीखे आगे बढ़ते हैं 48 नमबर नमबर है मारा सरप्रथम कर लगानी की प्रथा किस काल से शुरू हुई थी तो सर प्रथम कर लगानी की प्रथा रिग वैदिक काल से शुरू हुई थी उतर वैदिक काल से शुरू हुई थी पूरा वैदिक काल से शुरू हुई थी या सिंधु काल से शुरू हुई थी तो सर प्रथम कर लगानी की जो प्रथा थी वो उतर वैदिक काल से ही शुरू हु मेगदूत के रचाईता कौन है बेद ब्यास बालमी की काली दास या कोटिल तो कौन है काली दास ची ठीक है नेक्स बात करते हैं तो नेक्स हमारा काली दास की प्रथम रचना क्या थी मेगदूत रघुवंस अभिग्यान सकुतलम या रितु सम्हार तो काली दास की प्रथम र बात करेंगे भारतियत यहां समें जो प्रमुख जो धर्म थे उनके बारे में ठीक है तो हमें कहने से तो आप वीडियो को लाइक नहीं किजिएगा अगर दिल करें तो लाइक कर दिजिएगा सब्सक्राइब भी कर दिजिएगा इसमें कुछ आपका पैसा रुपया तो नहीं कर सकता है तो थैंक यू फॉर वाचिंग